Hello everyone, welcome to commerce spirit the CS. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बिजनेस स्टैटिस्टिक्स के एमसीक्यूज़ को। ये पार्ट टू है। इसके पहले पार्ट वन में पचास क्वेश्चन तक हो चुका है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन से स्टार्ट करेंगे। When the two regression lines are parallel to each other then their slopes are. जब दो प्रतिगमन रेखाएं एक दूसरे के समानांतर होती हैं तो उनका ढलान कैसा होता है? तो एक जैसा होता है, समान। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू है, the term regression was used by. प्रतिगमन शब्द का प्रतिपादन किसने किया था या इसका प्रयोग किसने किया था? तो ये किए थे गैल्टन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री है, positive regression coefficient indicates that the movement of variables are in. सकारात्मक प्रतिगमन गुणांक के अंतर्गत चर में परिवर्तन किस प्रकार होता है? तो ये सेम डायरेक्शन में होता है, यानी कि एक ही दिशा में होता है। अगर यहीं पर नकारात्मक रहता तो वो अपोजिट डायरेक्शन में रहते। जैसे सकारात्मक मतलब क्या है कि अगर ए बढ़ रहा है तो बी भी बढ़ रहा है, ए घट रहा है तो बी भी घट रहा है, तो यहाँ पे पॉजिटिव रिलेशनशिप होता है। लेकिन जब अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं कि ए बढ़ रहा है और बी घट रहा है, तो इसे हम लोग नकारात्मक प्रतिगमन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर है, in simple regression model y is equal to alpha plus beta x plus sigma is equal to alpha and beta are. यानी कि जो प्रतिगमन रेखा रेखा के मॉडल बनाए जाते हैं उसमें अल्फ़ा और बीटा को क्या कहते हैं? तो उसे पैरामीटर कहते हैं। जो पॉपुलेशन को कैलकुलेट करने का इकाई है उसे हम लोग पैरामीटर कहते हैं। और अगर बात आ जाती सैंपल की तो उसे हम लोग स्टैटिस्टिक्स कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव है, the param the arithmetic mean of two regression coefficient is greater than और इक्वल टू। दो प्रतिगमन गुणांकों का अंकगणितीय माध्य किसके बराबर होता है, किससे अधिक होता है? ये होता है आर, यानी कि कोरिलेशन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स है, if both the series move in same direction and the variations are in fixed proportion correlation between them it is said to be. यदि दो श्रृंखलाएं एक ही दिशा में चलती हैं और परिवर्तन एक ही एक निश्चित अनुपात में होता है तो उनके बीच में संबंध को क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग कहते हैं, जैसे अगर एक डायरेक्शन में मूवमेंट हो रहा है तो ये तो पॉजिटिव होगा, लेकिन जो उनके बीच में डिफरेंसेस हो रहे हैं वो एक निश्चित अनुपात में हो रहे हैं, एक डेफिनेट प्रोपोर्शन में हो रहे हैं, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? Perfect positive. Question number fifty seven है, if the two series move in reverse directions and the variation in the values are always in proportion it is said to be. यदि दो श्रृंखलाएं विपरीत दिशा में चल रही हैं लेकिन उनके बीच में जो डिफरेंसेस आ रहे हैं वो हमेशा अनुपातिक रहते हैं, यानी कि एक ही प्रोपोर्शन में चलते रहते हैं, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे?
रिवर्स डायरेक्शन है, यानी कि एक बढ़ रहा है एक घट रहा है, तो वो नेगेटिव हो जाएगा, लेकिन जो उनके बीच में डिफरेंस है वो हर एक पॉइंट पे समान है, तो उसे हम लोग कहते हैं perfect negative. Question number 58 है, अ रिग्रेशन मॉडल में भी एक प्रतिगमन मॉडल कैसा हो सकता है? लीनियर एंड नॉन लीनियर दोनों हो सकता है। ऑप्शन नंबर सी होगा both A and B. Question number 59 है, B X Y is equal to point two zero and R X Y is equal to point five zero, B Y X पूछा है, तो R X Y is equal to क्या होता है? Under root B X Y multiplied by B Y X. अब इसमें कुछ वैल्यूज़ दिए हुए हैं, जैसे पॉइंट फाइव ज़ीरो दिया हुआ है, point five zero is equal to under root point two zero multiplied by B Y X. अब जब इसको आप सॉल्व करेंगे, ये अंडर रूट है और इक्वल टू के अगर इधर आता है तो ये क्या हो जाएगा, पॉइंट फाइव ज़ीरो का square is equal to point five zero का square is equal to point two zero multiplied by B Y X. Point two five zero का स्क्वायर क्या हो जाएगा, पॉइंट टू फाइव, और ये मल्टीप्लाई में है, इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, ये डिवाइड में हो जाएगा। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो बी वाई एक्स की वैल्यू आ जाएगी, जो कि आएगा वन पॉइंट टू फाइव। एक बार कॉपी में नोट करके इसको सॉल्व कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 60 है, if the sum of squares of rank differences of 10 pairs of value is 30, find the correlation coefficient between them. यानी कि आपको कोरिलेशन निकालना है किसके माध्यम से, रैंक डिफरेंसेस के माध्यम से। तो इसका फॉर्मूला होता है, इसको कॉपी पे नोट डाउन कर लीजिएगा, six sigma D square divided by N Q minus N. अब क्वेश्चन में आपकी ये फॉर्मूला भी दे सकता है कि अगर हम लोग को रैंक डिफरेंसेस के माध्यम से निकालना रहे तो उसका फॉर्मूला क्या होगा। तो 1 माइनस करते हैं सिक्स सिग्मा डी स्क्वायर, यानी कि जो डिफरेंसेस आएंगे रैंक के उसका स्क्वायर करना है, divided by N Q minus N. N Q को हम लोग इस तरीके से भी लिखते हैं, एन स्क्वायर माइनस वन, इस तरीके से भी। अगर ये भी दे दे तो भी इसी के बराबर है, बेसिक मैथमेटिक्स का रूल होता है, वो आप कर सकते हैं। तो ये फॉर्मूला है आपका, कॉपी पे नोट कर लीजिएगा क्योंकि स्पेस कम है तो मैं इसको इरेज कर दूंगी अभी। अब हमको सॉल्व करना है, तो आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, 1 माइनस सिक्स मल्टीप्लाइड बाई किससे करेंगे, 30, क्योंकि ये बोला है क्वेश्चन में आपके दे दिया है कि sum of squares of rank differences, जो सिग्मा डी स्क्वायर है वो 30 दिया हुआ है, एन क्यू का मतलब क्या है कि टेन टू द पावर थ्री और टेन, वन माइनस सिक्स थ्री ज़ा एटीन हो जाएगा, वन एटी, और ये कितना हो जाएगा एक हज़ार, टेन का क्यूब है तो माइनस करेंगे 10, तो ये कितना आपका हो जाएगा 1, यहाँ पे मैं लिख रही हूँ 1 माइनस वन एट्टी डिवाइडेड बाई एक हज़ार में से दस को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, नौ सौ नब्बे। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो वन माइनस ये हो जाएगा ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल और ये आएगा पॉइंट वन एट। जब इसको आप माइनस करके सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा कितना, पॉइंट एट टू। सॉल्व करके एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, बहुत इजी है, बस स्पेस नहीं है तो उसकी वजह से। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है, the regression coefficient of X on Y is, Y पर एक्स का प्रतिगमन गुणांक क्या होता है, तो इसको डिनोट करते हैं बी एक्स वाई। जब भी एक्स ऑन वाई बोलेगा तो बी पहले एक्स को लिखेंगे और फिर बाद में वाई को लिखेंगे, यानी कि वाई पर एक्स का क्या प्रतिगमन गुणांक आएगा, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा बी एक्स वाई। और वहीं पर regression coefficient of Y on X, Y पर एक्स को पूछ रहा है तो बी वाई पर एक्स, यानी कि बी वाई एक्स। इसमें बहुत कंफ्यूजन होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री है, the correlation coefficient is use to determine, सहसंबंध गुणांक का प्रयोग किसके लिए किया जाता है, a specific value of Y variable given in specific value of X variable, Y चर का एक विशिष्ट मूल्य के एक्स चर का विशिष्ट मान दिया गया है। A specific value of X variable given a specific value of Y variable, X चर का विशिष्ट मान वाई चर के विशिष्ट मान दिया गया है। और ऑप्शन सी है the strength of relationship between X and Y variable. तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा क्योंकि इसका कैलकुलेशन किया जाता है कोरिलेशन में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर है, in regression analysis the variable that is being predicted is the, प्रतिगमन विश्लेषण में अनुमानित चर को क्या कहते हैं, तो उसे रिस्पॉन्स, डिपेंडेंट या वेरिएबल कहते हैं। यानी कि क्या इंडिपेंडेंट वेरिएबल में जो चेंजेस आएंगे तो उसकी प्रतिक्रिया क्या होगी, या निर्भर चर इसे बोलते हैं, ये डिपेंडेंट होता है इंडिपेंडेंट वेरिएबल पे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव है, if the coefficient of determination is equal to one then the correlation coefficient will be, यदि निर्धारण गुणांक एक के बराबर है तो सहसंबंध गुणांक किसके बराबर होगा, तो ये या फिर तो माइनस वन होगा नहीं तो प्लस वन होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स है, in regression analysis if the independent variable is measured in kilograms the dependent variable will be, प्रतिगमन विश्लेषण में स्वतंत्र चर को किस में मापा जा रहा है, किलोग्राम में, तो आश्रित चर भी किस में होगा, किलोग्राम में ही होगा, किलोमीटर में नहीं होगा, अदर किसी यूनिट में नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन है, the strength of the correlation between a set of independent variable X and dependent variable Y is measured by, स्वतंत्र चर एक्स और आश्रित चर वाई के बीच में जो सहसंबंध है उसकी डिग्री को किसके द्वारा मापा जा सकता है, तो ये मापा जाता है कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन, सहसंबंध के गुणांक के माध्यम से।
क्वेश्चन नंबर 68 है, the percent of total variation of dependent variable y explained by the set of independent variable x is measured by. आश्रित चर y की कुल भिन्नता का प्रतिशत स्वतंत्र चर x के सेट द्वारा समझाया जाता है। तो ये डिटरमिन किया जाता है कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन के माध्यम से। क्वेश्चन नंबर 69 है, a coefficient of correlation is computed to be minus zero point nine five means that. सहसंबंध के गुणांक की गणना zero minus zero point nine five होने का अर्थ क्या है? तो अगर 100 में से 95 है, यानी कि इसमें स्ट्रेंथ है, रिलेशनशिप स्ट्रांग है, लेकिन ये माइनस में दिया हुआ है। जब माइनस में दिया है तो रिलेशनशिप कैसा है? स्ट्रांग होने के साथ साथ नेगेटिव है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। The relationship between two variable is strong but negative. दो चरों के बीच में संबंध मजबूत है लेकिन वो नकारात्मक है। क्वेश्चन नंबर 70 है, in regression equation y is equal to alpha plus beta x plus e, both x and y variables are. प्रतिगमन समीकरण में x और y चर कैसे होते हैं? तो इसमें x फिक्स्ड होता है और जो y होता है वो रैंडम होता है। फिक्स मतलब क्या है कि जो रिसर्च कर रहा है, जो रिग्रेशन इक्वेशन निकाल रहा है, वो मान के चलेगा कि इसको हम x को इतना ही वैल्यू देंगे, लेकिन जो y है वो रैंडमली लिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 71 है, which of the following are the major characteristics of index number. निम्नलिखित में से कौन सा सूचकांक संख्याओं की मुख्य विशेषता है? It is expressed in percentage, इसे प्रतिशत में व्यक्त किया जाता है। It is, it measures the net और रिलेटिव चेंजेस इन वेरिएबल, यह चर में शुद्ध और सापेक्ष परिवर्तन को माप करता है। It measures the changes over a period of time, यह समय, समय की अवधि में परिवर्तनों को मापता है। तो ऑल ऑफ द अबव होगा, ये तीनों सही हैं। क्वेश्चन नंबर 72 है, the index number for a base year is always. आधार वर्ष के लिए सूचकांक संख्या कैसी होती है? तो हमेशा 100 होती है आधार वर्ष के लिए। क्वेश्चन नंबर 73 है, the time period for which an index number is determined is known as. वह समन, समय जिसके लिए सूचकांक संख्या निर्धारित की जाती है उसे क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग कहते हैं करंट पीरियड, यानी कि वर्तमान अवधि। क्वेश्चन नंबर 74 है, index number is a type of. सूचकांक संख्या एक प्रकार का क्या होता है? तो वो एवरेज होता है, औसत। क्वेश्चन नंबर 75 है, which of the following statement is correct about average price if the price index is 110। यदि मूल्य सूचकांक 110 है तो औसत कीमतों के बारे में क्या सही होगा? तो बेस हम लोग मान के चलते हैं 100 होगा। अभी प्राइस इंडेक्स कितना दिखा रहा है?
एक सौ दस दिखा रहा है। तो डिफरेंसेस कितने हुए हैं? दस परसेंट का। सौ का अगर दस परसेंट आप निकालेंगे तो दस आएगा, तो सौ प्लस दस ये एक सौ दस हो गया है। तो दस परसेंट क्या हुआ है? चेंज हुआ है वृद्धि के साथ। The price has been increased by ten percent, कीमतों में दस प्रतिशत से वृद्धि हुई है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स है, which of the following are the limitations of using index number. निम्नलिखित में से कौन सी सूचकांक संख्याओं का उपयोग की सीमा है? The use of each index number is restricted to a specific object. प्रत्येक सूचकांक संख्या का उपयोग एक विशिष्ट वस्तु तक सीमित है, ये बात सत्य है। It ignores the quality of commodities, यह वस्तुओं की गुणवत्ता की अपेक्षा करता है, उपेक्षा करता है। ऑप्शन सी है, it, it is useful only for short term comparison, यह अल्पकालिक तुलना के लिए उपयोगी होता है। तो ये ऑल ऑफ द एबव होगा, ये सभी इसके लिमिटेशंस हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन है, which of the following is the variation within two or more variable studies by the index. निम्नलिखित में से कौन सा सूचकांक दो या दो से अधिक परिवर्तनशील अध्ययनों की भिन्नता को दर्शाता है? तो ये करता है कंपोजिट इंडेक्स यानी कि समग्र सूचकांक। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट है, the weights used in the quantity index are. मात्रा सूचकांक का में प्रयुक्त भार क्या होता है? तो वो होता है कीमत। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन है, which of the following method is used to calculate the consumer price index. उपभोक्ता सूच मूल्य सूचकांक की गणना के लिए निम्नलिखित में से किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है लेस्पेयर्स फॉर्मूला। तीन फॉर्मूले दिए हुए हैं, तीनों को आप याद कर लीजिएगा किस तरीके से निकाला जाता है, चाहे वो लेस्पेयर का हो गया, चाहे फिशर का हो गया, चाहे पास्चे का हो गया। क्वेश्चन नंबर एटी है, an index number that can serve many purposes is known as. एक सूचकांक संख्या जो कई उद्देश्यों की पूर्ति कर सकता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? जनरल पर्पज इंडेक्स नंबर। और अगर किसी विशेष उद्देश्य के लिए है तो विशिष्ट उसको बोलते हैं, स्पेशल। क्वेश्चन नंबर एटी वन है, Fisher's method of calculating the index number is based on. सूचकांक संख्या की गणना के लिए फिशर की विधि किस पर आधारित है? तो वो आधारित है ज्योमेट्रिक मीन पर, इसीलिए इनका जो फॉर्मूला होता है वो जो पास्टी ने फॉर्मूला दिया है और लेस्पेयर का दिया है उसको अंडर रूट करके निकाला जाता है। क्वेश्चन नंबर एटी टू है, what is the name of the monthly price index that takes price changes in the consumer goods and services that uses it to determine changes in the price of those product over a period of time. मासिक मूल्य सूचकांक का क्या नाम है जो उपभोक्ता वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य में परिवर्तन को बताता है? समय की अवधि में उन उत्पादों की कीमत में परिवर्तन का निर्धारण करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो ये किया जाता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक।
क्वेश्चन नंबर 83 है, which of the following is the index that is used to measure changes in the total money value. निम्नलिखित में से कौन सा सूचकांक है जिसका उपयोग कुल धन मूल्य में परिवर्तन को मापने के लिए किया जाता है? तो ये किया जाता है मूल्य, यानी कि जो वैल्यू इंडेक्स है, मूल्य सूचकांक है, उसका प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 84 है, commodities that show considerable price fluctuation can be measured by. निम्नलिखित में से कौन सा सूचकांक है जिसका उपयोग कुल धन मूल्य में परिवर्तन को मापने के लिए किया जा सकता है? तो ये किया जाता है क्वांटिटी इंडेक्स को। क्वेश्चन नंबर 85 है, the purchasing power of money is, मुद्रा की क्रय शक्ति किसके बराबर होती है? तो ये बराबर होती है reciprocal of price index number, मूल्य सूचकांक संख्या का व्युत्क्रम। क्वेश्चन नंबर 86 है, which of the following indicates the fundamental of least squares. निम्नलिखित में से कौन सा कम से कम वर्गों के मूल को इंगित करता है? तो ये कहता है arithmetic mean should be minimised, समानांतर मूल माध्य न्यूनतम पर होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 87 है, index number is always expressed in, सूचकांक संख्या हमेशा किसमें व्यक्त की जाती है? तो ये व्यक्त किया जाता है परसेंटेज में, प्रतिशत में। क्वेश्चन नंबर 88 है, index number is also called है, सूचकांक संख्या को और किस नाम से जाना जाता है? तो इसे कहा जाता है इकोनॉमिक बैरोमीटर, आर्थिक बैरोमीटर। क्वेश्चन नंबर 89 है, which index number is called as ideal index number, किस सूचकांक संख्या को आदर्श सूचकांक कहते हैं? तो ये कहा जाता है फिशर के इंडेक्स नंबर को, क्योंकि दो तीन तरीके के टेस्ट हैं तो फिशर टेस्ट उसको पास करता है। क्वेश्चन नंबर 90 है, in Laspeyres price index number weight is considered as, Laspeyres के मूल्य सूचकांक में भार को किस प्रकार से व्यक्त किया जाता है? तो क्वांटिटी इन बेस ईयर, यानी कि जो उसमें क्वांटिटी का यूज़ किया जाता है वो आधार वर्ष की मात्रा होती है। फॉर्मूले आप पढ़ेंगे तो उसमें देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 91 है, in Paasche's price index number weight is considered as, Paasche के मूल्य सूचकांक में भार को कौन से ईयर का लिया जाता है? तो वो लेते हैं क्वांटिटी इन करंट ईयर, चालू वर्ष में क्या उसकी मात्रा है उसको लिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 92 है, the period of comparison और with respect to the index number is determined it is called, तुलना की अवधि या जिसके संबंध में सूचकांक संख्या को निर्धारित किया जाता है उसे क्या कहते हैं? उसे हम लोग कहते हैं बेस पीरियड या आधार अवधि। यानी कि जैसे करंट ईयर के लिए कोई भी सूचकांक निकाला जाता है, लेकिन जिसके लिए निकाला जाता है, जिसके साथ संबंधित होकर के निकाला जाता है, उसे हम लोग बेस पीरियड कहते हैं।
क्वेश्चन नंबर 93 है, an index number is called a simple index when it is computed from. एक सूचकांक संख्या को सरल सूचकांक कहते हैं जबकि इसकी गणना की जाती है, तो वो किया जाता है सिंगल वेरिएबल एकल चर के माध्यम से। क्वेश्चन नंबर 95 है, index number can be used for. सूचकांक संख्या का प्रयोग किसके लिए किया जा सकता है? तो पूर्वानुमान लगाने के लिए किया जाता है, फॉरकास्टिंग। क्वेश्चन नंबर 95 है, when the price of rice are compared are to be compared we compute. जब चावल की कीमतों की तुलना की जाती है तो किस चीज़ का गणना किया जाता है? तो उस टाइम पे प्राइस इंडेक्स यानी कि कीमत सूचकांक का गणना किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 96 है, price relatives are percentage ratio of current year price and. मूल्य सापेक्ष वर्तमान वर्ष की कीमत की प्रतिशत के अनुपात होता है, तो ये होता है बेस ईयर प्राइस और जो percentage of current year price है उन दोनों का तुलना किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 97 है, Laspeyres index is 110 and Paasche's index is 108, then the Fisher's ideal index will be. तो फिशर का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है? अंडर रूट लेस्पेयर्स का फॉर्मूला और पास्चे का फॉर्मूला। तो लेस्पेयर का दिया हुआ है 110 मल्टीप्लाइड बाई 108 और इसे अंडर रूट में जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा 109, मल्टीप्लाई करके उसका अंडर रूट निकाल लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 98 है, Paasche's price index number is also called as. Paasche के मूल्य सूचकांक को और किस नाम से जाना जाता है? तो इसे करंट ईयर वेटेड भी कहते हैं, यानी कि वर्तमान मूल्य। क्वेश्चन नंबर 99 है, Laspeyres price index number is also called as. Laspeyres के मूल्य सूचकांक को और किस नाम से जाना जाता है? बेस ईयर वेटेड के नाम से। जहाँ पे लेस्पेयर बेस को फोकस करते हैं, पाशे करंट ईयर को फोकस करते हैं। क्वेश्चन नंबर 100 है, index number calculated by Fisher's formula is ideal because it satisfy. Fisher के सूत्र द्वारा गणना की गई सूचकांक संख्या आदर्श होती है क्योंकि ये किस प्रकार के टेस्ट को संतुष्ट करती है? तो circular test, factor reversal test और टाइम रिवर्सल टेस्ट, ये तीनों को पार करती है, तो ऑल ऑफ द अबव इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 101 है, Paasche's formula is a type of. Paasche का सूत्र किस प्रकार का सूत्र है? तो ये है वेटेड एग्रीगेटिव फार्मूला, भारित सामूहिक सूत्र। क्वेश्चन नंबर 102 है इस वीडियो का last question, which one of the following is not the problem in the construction of index number, यानी कि सूचकांक संख्या के निर्माण में क्या समस्या नहीं उत्पन्न करता है। Selection of base period, purpose of index number and selection of weight, ये कुछ थोड़ी सी दिक्कतें कर सकते हैं। सिलेक्शन ऑफ प्रॉपर स्केल ये ज़्यादा दिक्कत नहीं करता है। आई होप आपको सभी क्वेश्चन के आंसर अच्छे से समझ में आ गए हों। किसी क्वेश्चन में डाउट होगा तो आप पूछ लीजिएगा। और इससे रिलेटेड जो न्यूमेरिकल हो सकते हैं 10-15 मैं कोशिश करूँगी कि उसको अपलोड कर दूँ ताकि आपको न्यूमेरिकल समझ में आ जाएगा तो अगर क्वेश्चन पूछता है तो आप आसानी से उसको कर ले जाएं। और इसके अलावा ये बैंकिंग एंड इंश्योरेंस कम्युनिकेशन इसके वीडियोस अपलोड हैं, आप जा कर के प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, वहाँ से मिल जाएगा और वीडियो के एंड में भी वो ऐड कर दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और अगर चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।